दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे aloo ke papad और aloo ke chips हम घर पे कैसे बना सकते हैं और किस तरीके से हम बनाएँ कि अगर आपको व्रत वगैरह में भी खाना हो तो आप बेझिझक होकर ये सारी चीज़ें एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं आज का वीडियो। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये aloo ke papad मैं आपको तल के दिखा रही हूँ, जो कि मैंने घर पर ही बना के तैयार किया है। दोनों ही बहुत ही आसान रेसिपी है। तो ये है हमारे aloo ke papad और इसके बाद हम सीखेंगे aloo ke chips की रेसिपी, जो कि एकदम वाइट वाइट से बनते हैं। मैं आपको डिज़ाइन वाले aloo ke chips सिखाऊंगी, जिस तरीके से आपको बाज़ार में भी नहीं मिलेंगे। बहुत ही टेस्टी, एकदम मुंह में जाते ही घुल जाते हैं, इतने ज़्यादा टेस्टी होते हैं। तो सबसे पहले aloo ke papad बनाने के लिए मैंने पाँच से छः आलू को ही उबाल के दिखाया है। मैं कम क्वांटिटी में बता रही हूँ, आप चाहे तो ज़्यादा क्वांटिटी में भी ब, आ, मतलब बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने कुकर में सिर्फ दो ही विसल दिखाई थी। आलू का भरता नहीं बनाना है, आलू थोड़े से खड़े खड़े से होने चाहिए। आलू को छील लें और आप इसे गर्म पे ही ऐसे कद्दूकस कर लें। गरम पे कद्दूकस करने में आसानी होती है। पहले के टाइम पे सिल पे पीस के लोग बनाते थे, बट बहुत ही झंझटी काम होता है वो। आप कद्दूकस भी कर लेंगे तो भी काम चलेगा। अब यहाँ पे मैंने थोड़ा सा भुना ज़ीरा लिया है, लाल मिर्च ली है और थोड़ा सा नमक लिया है। नमक आप सेंधा नमक ले सकते हैं ताकि आप व्रत वगैरह में खा सकें। जो लोग लाल मिर्च व्रत में नहीं खाते हैं वो इस वाली रेसिपी में लाल मिर्च अवॉइड कर सकते हैं, बट हम लोग थोड़ा सा लाल मिर्च को भून के डालते हैं। तो यहाँ पर लाल मिर्च, ज़ीरा जो आप देख रहे हैं दोनों ही भून के मैंने यूज़ किया और साथ में नमक हमने डाल दिया है। इसे डाल देंगे और मसाला हम अपने हिसाब से टेस्ट कर लेंगे, जितना भी चटपटा आपको चाहिए। उसके अलावा मैं और कुछ नहीं डालूंगी इसमें। इसे अच्छे से मिक्स कर लें। अगर आप ये पापड़ व्रत के लिए बनाना चाहते हैं, जैसे अभी मैं सरसों के तेल का इस्तेमाल करूंगी, आप इसकी जगह घी या फिर जो भी तेल, जैसे मूंगफली का तेल वगैरह हो गया, जो भी व्रत में खा सकते हो वो इस्तेमाल करें ताकि आपके हाथ पे चिपके नहीं। तो ये आटा हमारा मतलब आलू का एक तरीके से डो हमारा लग के रेडी हो गया है पापड़ का। आ, बस इसमें हम छोटी छोटी गोलियां निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा सरसों का तेल लगा रही हूँ क्योंकि मैं व्रत के हिसाब से मैंने ये नहीं बनाया था। आ, अगर आप व्रत के लिए बना रहे हैं तो हाथ में घी लगा लें और इसके छोटे छोटे पेड़े बना लें जिस साइज़ के आपको इसके पापड़ बनाने हैं। मैं बिना मशीन के आपको सिखा रही हूँ ताकि वो सभी लोग जिनके पास मशीन नहीं है वो भी घर पे बहुत ही आसानी से इसे बना पाएँ। देखिए यहाँ पे पाँच से छः आलू में कितने सारे पापड़ बन के रेडी होंगे। मैं थोड़े से बड़े साइज़ के ही बना रही हूँ, छोटे नहीं बना रही हूँ। अगर छोटे बनाएंगे तो इसके जस्ट डबल बन जाएंगे। इसके पेड़े को चिकना कर लें और फिर उसके बाद आप के घर में अगर धूप आती नहीं भी आती तो पंखे के नीचे डाल सकते हैं। चार से पाँच दिन में आराम से सूख जाएगा। अगर धूप है तो दो दिन में आराम से सूख जाएगा। तो इसे बस गोल कर लें और थोड़ा सा चपटा कर लें। अब बाहर धूप में मैंने पॉलीथीन शीट बिछा के रखी है, एकदम साफ़ होनी चाहिए। हम लोग हमेशा यही यूज़ करते हैं होली वाले टाइम पे, स्पेशली ये सारी चीज़ें हमारे घर में बनती हैं साल भर के लिए। तो थोड़ा सा नीचे घी या फिर ऑयल लगाएं और ऊपर एक पॉलीथीन शीट रखें। किसी प्लेट से आप ऐसे दबा दें, जितना ज़्यादा दबाएंगे उतना ज़्यादा पतला बनेगा। तो आपको जो भी थिकनेस चाहिए हो उस हिसाब से दबा लें। थोड़ा सा मतलब इसमें थिकनेस दे के रखिएगा, बहुत ज़्यादा पतला ना करें क्योंकि तलते वक्त फिर टूट जाएंगे। थोड़ी सी मोटाई होनी चाहिए एकदम पूरी की तरीके से।
इसी तरीके से मैंने सारे बना लिए। आपको ये सुखा लेना है कम्प्लीटली, तीन से चार दिन लग सकते हैं, पंखे में में भी एक दो दिन एक्स्ट्रा लग सकता है। तो आराम से सूख जाएगा। सूखने के बाद आप जब भी आप इसे तलोगे ये बिल्कुल इस तरीके से बन के निकलेगा और बहुत ही टेस्टी, बहुत ही कुरकुरा बन के निकलता है। चाय वगैरह के साथ तो बहुत ही अच्छा लगता है। और सबसे अच्छी बात, आप इसे एक बार बना के रखो, साल भर ये ख़राब नहीं होते, एयर टाइट कंटेनर में आप रख लें। तो ये तो थी aloo ke papad की रेसिपी। अब हम बनाना शुरू करते हैं aloo ke chips की रेसिपी, वो भी होममेड। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही करारे हमारे ये पापड़ बने हैं, देख के ही बहुत ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। तो आप ये रेसिपी aloo ke papad की ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अब चलिए शुरू करते हैं डिज़ाइन वाले चिप्स की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं ये मेरे डिज़ाइन वाले aloo ke chips हैं। देखने में बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड लगते हैं बट हैं बहुत आसान। तो यहाँ पे भी मैंने बहुत ही कम क्वांटिटी ली है। आप देख सकते हैं चार बड़े आकार के चिप्स होना आलू लिए हैं। इसे छील लेंगे और इसे पानी में ही डाल के रखना है ताकि काले नहीं पड़े। तो इसे अच्छे से छील लें और कोशिश करें चिप्स के लिए ना हमेशा थोड़े से मीडियम से बड़े आकार के आलू लेंगे तो अच्छा रहेगा। छोटे आलू में ना आपके चिप्स भी बहुत ही छोटे साइज़ के बनेंगे। चिप्स हमेशा थोड़े से बड़े साइज़ के ज़्यादा अच्छे लगते हैं। प्लेन कट करना है तो इस वाले साइड से आप इसके चिप्स कट कर लें, बहुत ही ईजिली कट हो जाएंगे। प्लेन काटने में उतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं होती जितनी डिज़ाइन वाला मतलब शेप देने में दिक्कत होती है। देखिए प्लेन वाले बहुत ही आसानी से कट जाएंगे। इसे काट के भी आपको डायरेक्टली पानी में ही डालना है ताकि काले नहीं पड़े, क्योंकि आलू बहुत ही जल्दी काले पड़ जाते हैं। अब मैं आपको डिज़ाइन वाला दिखा रही हूँ। इसी के पीछे वाले साइड में ये जो जिगजैग वाले दांत होते हैं कटर के, एक बार मतलब आप सीधा चलाइए, एक बार थोड़ा सा मतलब प्लस का साइन बनाते हुए चलाना है, एक बार सीधा चलाना है, एक बार बिल्कुल इस तरीके से चलाना है, तो डिज़ाइन अपने आप ही बन जाएगा। मैं आपको दिखा दे रही हूँ कि किस तरीके के डिज़ाइन बनेंगे। ये देखिए, अभी मैं भी आपको डिज़ाइन उतना अच्छे से समझ में नहीं आ रहा होगा, बट सूखने के बाद जब हम इसे फ्राई करेंगे तो बहुत ही अच्छे से ये डिज़ाइन उभर के आता है, लगता ही नहीं कि घर पे हमने बनाया। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से। तो सारे चिप्स मैंने कट कर लिए हैं, इसे पानी में ही रखा है। पानी से एक से दो बार इसे हम साफ़ पानी से एक बार फिर से धो लेंगे ताकि इसका स्टार्च निकल जाए। फिर उसके बाद भगोने में मैंने ऑलरेडी मतलब पानी चढ़ा के रखा है। जब तक हम ये काम करते हैं साइड बाय साइड भगोने में पानी चढ़ा देते हैं ताकि उसमें उबाल बना रहे जब हमारा मतलब चिप्स कट के तैयार हो। तो इसका पानी साफ़ कर लें एक से दो बार और तुरंत ही इसे छान लें। फिर उसके बाद भगोने में, ये पहले का प्रोसेस है जो कि मैं आपको अभी दिखा रही हूँ, जब हम चिप्स कट कर रहे थे तभी हम मतलब भगोने को चढ़ा देते हैं। अब यहाँ पे मैंने डाल दिया है सेंधा नमक ताकि साल भर में जब भी कोई व्रत वगैरह पड़े तो भी हम ये चिप्स खा सके। तो नमक डालने के बाद जब ऐसे उबाल आना शुरू हो जाए तो उसमें हम डाल देंगे हमारे चिप्स और उसे कवर करके आपको तीन से चार मिनट के लिए ढकना है। थोड़ा सा हाई फ्लेम पे ही रखें, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन तीन से चार मिनट से ज़्यादा इसे नहीं पकाना है, नहीं तो आपका चिप्स हलवा हो जाएगा और थोड़ा सा रंग भी उसका उतना ज़्यादा वाइट नहीं आएगा जितना हमें चाहिए। तो सिर्फ़ और सिर्फ आपको तीन से चार मिनट के लिए पकाना है और तुरंत ही इसे छान लेना है। इस तरीके के हमारे पास बांस की डलिया थी तो हमने उस पर डाल दिया। तुरंत ही इसे फैला लें और यहाँ पे पॉलीथीन शीट हमने वापस से धूप में डाल के रखी है। इनकेस अगर धूप नहीं आती है तो वापस से आप जैसे घर के अंदर जहाँ पे भी पंखा हो, थोड़ी सी गर्माहट आती हो, वहाँ पे आप सुखा सकते हैं। मे बी इसका जस्ट डबल टाइम लगे। यहाँ पे दो से तीन दिन में आपके चिप्स आराम से सूख जाएंगे अगर अच्छी धूप आ रही है तो।
इसे फैला दें, एक के ऊपर एक नहीं फैलाना है, अलग-अलग रखना है। और सूखने के बाद ये कुछ ऐसे दिखेंगे। अब मैं आपको तल के दिखा रही हूँ, प्लेन वाले पहले तल के दिखा रही हूँ। ये देखिए डालते एकदम वाइट हो जा रहे हैं। अब मैं आपको इसके बाद डिज़ाइन वाले तल के दिखाऊंगी। एकदम कुरकुरे बनते हैं दोस्तों ये, और बहुत ही आसानी से सूख जाते हैं। मैंने इसी तरीके की और भी बहुत ही holi special recipes सिखाई हैं, जैसे चावल की कचरी हो गया, चावल के पापड़ हो गया, साबूदाने के पापड़ हो गया, उड़द के पापड़ हो गया, बहुत सारी रेसिपीज़ हैं जो हमारा लिज्जत पापड़ हो गया, वो सारी रेसिपीज़ इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक डाल दूँगी, आप जाके उन चिप्स पापड़ की भी रेसिपी देख सकते हैं। तो ये देखिए कितने ज़्यादा कुरकुरे और क्रिस्पी बने हैं। ऊपर से हम लोग थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा काला नमक और थोड़ा सा चाट मसाला डाल के एंजॉय करते हैं जब भी हमको ये खाने का मन होता है। खाने में बेहद टेस्टी होते हैं। तो दोस्तों आज की रेसिपी आप सभी को कैसी लगी कमेंट करके बताना ना भूलें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट टाइम एक नई रेसिपी के साथ। Till then take care, bye bye, enjoy this recipe.